हे गाईज गूर्णादी विल्कम टू नियू ब्लॉक्स तो हम इस समय आ चुके हैं हैं एस्टेपी बात पर और यहां से आप लोगों को दिखाते हैं गंगा नदी का पानी काफी तेजी के साथ कम हो रहा है तो यह है सामने गंगा नदी और हमारे पीछे हैं एस्टेपी बात तो चलिए देखते हैं तो गाइस देख सकते हैं हम लोग हैं समय स्टीपी मात पर जो कि water treatment plant है तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि काफी लोग mining मात पर आये हैं जो कि यह अभी दो दिन पहले इसको बंद कर दिया गया था अध्यादे पानी बढ़ चुका था और इस साइड है छोटा पाड़ा और गंगा नदी का पानी काफी तेजी से घट रहा है देख सकते हैं इधर जितने भी घट थे हाला कि पानी इतने तेजी से काँट घट रहा है कि सभी के घट जो एक एक लोर डूबे थे वो कम हो गया है तो इधर है पूरा गंगा नदी और इस साइड है नागवास के मंदीर और इधर देख सकते हैं पूरे पत्थर लगे हो गया है और ये पानी काफी उपर तक था जहां पर ये घास दिख रही है जो की काफी नीचे हो गया है तो वो चलते हैं और आगे वहां से दिखाते हैं आप लोगों को कोश्च ये फट बात के अंदर का सिन है जो की इधर पूरा पर प्लांट लगा है और ये है यहां पर जो देख रहा है यह लगा हुआ है solar plant जो कि इससे विजली की supply पुरे इसी plant की होती है और इधर तो आस पास है और आगे चलते हैं वहां से दिखाते हैं आप लोगों को तो गाई हम आ चुके हैं इस टेपी plant के पास में और यहां देख सकते हैं यहीं से होता है जो सहर के प्रदुसित पानी होता है उसको उसका व्लीच करके ट्रेटमेंट करके उसको गंगा नदी में छोड़ा जाता है यह पूरा plant लगा हुआ है काफीरस का एरिया है इस से आप देख सकते हैं पूरा हां पर अंदर कुछ लोग बोटिंग कर रहे हैं और मशली पकाड़ रहे हैं कि और आगे처럼 बहुँए वहां से आप लोगों को दिखाते हैं नागवास के साइट है को गाई हमा चुके हैं सभी नागवास के मन्दी.im गठीट काफी पानी कम हो चुका है तो आपको जूम करके दिखाते हैं यह आप देख सकते हैं जो नीचे से सड़की गई थी आप से भी और यह पूरा गंगाजी वह अरिया है यह प्लांट लगा है यह वाला मेन एरिया आपको और जूम करके दिखाते हैं ये देखे गंगा प्रदुसर्ण यंतर्ण एकाई ये पूरा बना हुआ इधर इधर गंगा प्रदुसर्ण यंतर्ण एकाई और इस साइट पूरा गंगा जी है तो इधर देखते हैं आपको एक तरफ से दिखाते हैं पूरा ये पूरा गंगा जी वाला एरिया है और ये वाला पूरा एरिया गंगा प्रदुसर्ण यंतर्ण एकाई का है तो गाईज ये इस टेपी बात का पानी जो था वाटर ट्रिट्मेंट करके ये गंगा नदी में छोड़ा जा रहा है ये देख सकते हैं काफी प्यारा लग रहा है देख सकते हैं यहां पर सफाईया चल रही है जो कि गंगा नदी का पानी काफी तेजी से गट रहा है तो यहां पर सफाईया चल रही है हैं पूरी तरीकों से और इस साइड है स्टीपी बांद और यहां पर काफी लोग बोट ले करके मचली इसली पकड़े वाले हैं तो आज की ब्लॉग में बस इतना ही मिलते हैं कि सिनेश्ट ब्लॉग में तब तक के लिए भाई